हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे, मस्त होंगे, बेहतर होंगे, आपकी पढ़ाई बेहतर चल रही होगी। समूह पंद्रह के तत्वों के बारे में चल रहा है बच्चों हमारा लेक्चर। लगातार क्रम से हम वीडियो आपको दे रहे हैं, प्लेलिस्ट में आपको क्रम से वीडियो भी मिल जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का जो टॉपिक है, क्वेश्चन कैसे पूछा जाता है, समूह पंद्रह के तत्वों के हाइड्राइड को निम्न बिंदुओं के आधार पर आप समझाओ। जैसे ऊष्मीय स्थायित्व, क्वथनांक हो गया, अपचायक गुण हो गया, क्षारीय गुण हो गया, विलेयता हो गया। इनके हम पॉइंट बाय पॉइंट समझेंगे, ज्यादा लंबा चौड़ा कुछ भी नहीं है, बस थोड़ा सा आपको समझना जरूरी है, बाकी तो बच्चों आप सिंपल तरीके से कर सकते हैं। तो पंद्रहवें समूह के तत्व को हम निकोजन या प्रिकोजन, है ना, पी से स्टार्ट होता है इसलिए प्रिकोजन भी कुछ बुक में मिल जाता है। निकोजन ऑप्शन है तो ठीक है, निकोजन ही लगाओ, अन्यथा बच्चों प्रिकोजन लगाओ, ठीक है, याद रखिएगा आप लोग। नाइट्रोजन परिवार, क्या नाइट्रोजन परिवार घर का लीडर सबसे पहले सामने होता है। इसी प्रकार हम पंद्रहवें समूह के तत्वों की बात करें, nitrogen, phosphorus, arsenic, antimony, bismuth, moscovium, radioactive पदार्थ है जिसे हम लेकर नहीं चल रहे हैं। ये बच्चों पंद्रहवें समूह का तत्व है, नाइट्रोजन परिवार कहलाता है। पहला तत्व नाइट्रोजन है। इन सभी के बाह्यतम कोश में, ठीक है, पांच अयुग्मित इलेक्ट्रॉन होते हैं, पांच होते हैं, ठीक है, पांच अयुग्मित तो हम नहीं कर सकते, तीन अयुग्मित होता है, बाकी एस का जो भी है युग्मित होता है। जैसे नाइट्रोजन को हम लेकर चलते हैं सात, इसका जब हम इलेक्ट्रॉनिक विन्यास तो one S two, two S two और टू पी थ्री। पी उपकोष में सभी के सभी एलिमेंट में तीन अयुग्मित इलेक्ट्रॉन है। जब हम एस की बात करते हैं तो एस में ये युग्मित इलेक्ट्रॉन है। अब ये बच्चों जो तीन अयुग्मित इलेक्ट्रॉन हैं ये चाहते हैं तीन बंध बनाने की, क्योंकि बाह्यतम कोश में टोटल पांच इलेक्ट्रॉन और ऑक्टेट रूल के लिए चाहिए तीन इलेक्ट्रॉन, जिससे इनका अष्टक नियम पूर्ण हो जाएगा। तो सभी के सभी एलिमेंट्स तत्व नाइट्रोजन परिवार के सभी यानी पंद्रहवें समूह के सभी तत्व तीन हाइड्रोजन के साथ संयोग करते हैं। और यदि हम इस समूह को बोल दें एम, तो हमारा एच जो जुड़ करके एम एच थ्री प्रकार का हाइड्राइड बनाएगा। तीन हाइड्रोजन जुड़ने के पीछे का रीजन मैंने आपको समझा दिया। पी में तीन अयुग्मित इलेक्ट्रॉन है, इन तीन इलेक्ट्रॉनों को युग्मित होने, होने के लिए किसी अन्य से तीन इलेक्ट्रॉन चाहिए, तो तीन हाइड्रोजन आसानी से क्रिया करता है बच्चों और ये बना देता है क्या, समूह पंद्रह के हाइड्राइड। जैसे नाइट्रोजन जब तीन एच लेता है तो ये आपका बन जाता है अमोनिया, ये आपका पी एच थ्री बन जाएगा, ए एस एच थ्री बन जाएगा, एस बी एच थ्री बन जाएगा, बी आई एच थ्री बन जाएगा, जिनका नाम है एन एच थ्री का नाम है अमोनिया, ये हमारा फास्फीन, ये हमारा आर्सीन, ये हमारा स्टिबीन, ये हमारा बिस्मिथीन।
NH3 ammonia, phosphine, arsine, stibine और बिस्मिथीन। ठीक है बच्चों, तो ये कुछ इस प्रकार से हाइड्राइड का निर्माण हो जाता है। मतलब समूह 15 के तत्व तो हाइड्राइड बनाते हैं तो किस प्रकार से एम एच थ्री प्रकार से हाइड्राइड का निर्माण करते हैं। इनका यदि मैं बंध कोण बात करूं कि इनका बंध कोण कितना होता है, तो बच्चों एन एच थ्री का जो बंध कोण होता है ये होता है 107 डिग्री। ठीक है, यदि मैं पी एच थ्री इनमें जो बंध कोण की बात करूं एम और एच एच के बीच, मैं आपको बताऊंगा किस प्रकार से बंध कोण इसका होता है बच्चों चौरानवे डिग्री। फिर आपका आता है आर्सेनिक का आर्सीन ए एस एच थ्री, इसका बंध कोण 92 डिग्री, जिसको याद करना कर सकते हैं, आगे चलकर कंपटीशन एग्जाम में पूछा जाता है। इसका बंध कोण इक्यानवे डिग्री। बिस्मुथीन इसका बंध कोण 90 डिग्री। अब देखो बच्चों, समूह में ऊपर से नीचे चलने पर हाइड्राइडों का बंध कोण का मान जो है कम होता जाता है। ऐसे ही क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। क्या अलग से आईआईटी में क्वेश्चन पूछा जाता है, जे डबल ई मेंस में, एनआईटी नीट में अलग से नहीं पूछा जाता, सब यहीं से बनता है। इन्हीं का क्रम दे देगा कि इनका क्रम दे देगा, बंध कोण का क्रम सही है, जमाओ आप लोग। अब आपको यही मान नहीं पता तो फिर कैसे समझोगे। इतना ध्यान रखना, बंध कोण का सही क्रम है, सबसे ज्यादा किसका होता है एन एच थ्री का, उससे कम पी एच थ्री का, फिर उससे कम ए एस एच थ्री का, फिर उससे कम एस वाई एच थ्री का, फिर आपका एस बी एच थ्री का, फिर बी आई एच थ्री का। ये बंध कोण का क्रम है। जो बच्चा विधिवत पढ़ रहा है, अब एक बच्चे ने आज कमेंट किया था, मुझे बहुत अच्छा लगा कि सर इस समय आप वही वीडियो को थोड़ा सा लंबा बना देते हैं। इसके पीछे का रीजन है बच्चों, पहले मैंने छोटा-छोटा वीडियो बनाता था, मैं डायरेक्ट इसको थोड़ा सा बताता था और डायरेक्ट इसके गुण को बता देता, इतना लिखना है, जो एक्स्ट्रा नॉलेज है उसको नहीं देता था। लेकिन मैं अब सोच रहा हूं बच्चों कि पहले के छोटे-छोटे वीडियो तो ऑलरेडी पड़े हैं, उसे तो कोई भी बच्चा आसानी से पांच मिनट में पढ़ लेगा, पेपर टाइम में पढ़ लो। बाकी यार कुछ बेसिक कंसेप्ट भी तो सीखना जरूरी है, आगे चलकर आपको किसी को पढ़ाना हुआ तो फिर दिक्कत हो जाएगी। चीजें समझ रहे हैं ना? ठीक है बच्चों, क्लियर है, ये सब कंप्लीट है आपका। चलो अब हम बात करते हैं हाइड्राइडों के लक्षण। लक्षण हम बात करेंगे, इनके लक्षण क्या है। जैसे पहला उसमें स्थायित्व, स्थायी कौन होगा? जिसके बीच प्रबल आकर्षण बल बंद होगा। जैसे हम बात करते हैं एन एच थ्री की बात करते हैं, एन एच थ्री, इसके बाद आपका पी एच थ्री, इसके बाद आपका ए एस एच थ्री, इसके बाद S B H three, B I H three. सबसे ज्यादा स्थायी उसमें स्थायी इसका होता है। इस प्रकार से बंध कोण अधिक होता है, उसी प्रकार से स्थायित्व भी अधिक होता है। लेकिन ये जो लास्ट वाला है अस्थायी, उसमें अस्थायित्व पाया जाता है इसमें। देखो भाई, जो पहला समूह का पहला तत्व है, मतलब समूह पंद्रह का पहला तत्व नाइट्रोजन है, इसका तो छोटा आकार है, इसका आयनन ऊर्जा भी उच्च है, इलेक्ट्रॉन बंधुता भी उच्च है, इसलिए स्थायित्व के साथ बंध बना के रखता है, इसलिए इसको ज्यादा ऊर्जा लगती है। यदि इसका विघटन ताप हम देखें तो 1573 केल्विन लगभग इसका तापमान लगता है बच्चों, 1573 केल्विन इस ताप पर यह विघटित होता है। इसकी बात करें हम फास्फीन ए 813 केल्विन पर, ये 503 केल्विन पर और ये 423 केल्विन पर ये लगभग विघटित होता है, अस्थायी है, कुछ पता ही नहीं है इसका अभी तक में। तो समूह में जब ऊपर से नीचे जाते हैं तो हाइड्राइडों का जो ऊष्मीय स्थायित्व तो घटता है, ये कम तापक्रम पर अपघटित होने लग जाते हैं बच्चों, ये चीज ये बोला गया है। ठीक, कारण है ना, समूह में ऊपर से नीचे चलते हैं तो आकार बड़ा होता है, सबको पता है। आकार बड़ा होने से आयनन एंथैल्पी, आयनन ऊर्जा कम होता है। ऊपर से नीचे चलोगे तो इलेक्ट्रॉन बंधुता भी कम हो जाएगा, बंधन जो है कमजोर हो जाएगी। जैसे यहाँ पर एन एच थ्री का बंध प्रबल है, यहाँ पर बी I S three का बंध दुर्बल है। ऊपर से नीचे चल रहे हैं तो बंध क्या होता है, दुर्बल होता जाता है। ठीक, ये कारण होता है बच्चों। समझ में आई बात, दिमाग में घुसी कुछ, ये चीज लिखो, उसमें स्थायित्व लिख दिया जाता है, बिल्कुल चिंता ना करें। अगला नंबर क्वथनांक। क्वथनांक का मतलब क्या होता है, किसी मान लीजिए आपके पास पदार्थ है, उस पदार्थ को हम यदि ताप दें तो उसका दाब वायुमंडलीय दाब के बराबर हो जाए, तो इसमें भी कम होता है बच्चों, लेकिन यहां पर थोड़ा सा लगभग बढ़ता है इसमें, इसमें जो है बढ़ता है। इसके पीछे का कारण क्या है कि जब हम समूह में ऊपर से नीचे चलते हैं तो आकार तो बड़ा होता है, आकार डेफिनेट है बड़ा होगा, बंध कमजोर होगी, लेकिन लेकिन इनमें इलेक्ट्रॉन की संख्या, आवेश की संख्या बढ़ती है। जब हम समूह में ऊपर से नीचे चलते हैं, जैसे नाइट्रोजन में बच्चों दो कोष हैं, ठीक है, जैसे फास्फोरस में जाते हैं तो तीन कोष हो जाता है, आठ इलेक्ट्रॉन की वृद्धि होती है, फिर एक कोष बढ़ता है लेकिन अठारह इलेक्ट्रॉन बढ़ जाते हैं, कोष एक बढ़ता है लेकिन आठ सीधे इलेक्ट्रॉन, फिर अठारह इलेक्ट्रॉन, फिर अठारह इलेक्ट्रॉन, फिर आगे चलकर बत्तीस इलेक्ट्रॉन। तो जब हम ऊपर से नीचे चलते हैं तो अणुभार बढ़ जाता है, अणुभार बढ़ने के कारण इनका क्वथनांक बढ़ता है। लेकिन एक अपवाद है, एन एच थ्री का क्वथनांक यहां अधिक है, इसके पीछे का कारण है जो अमोनिया है वो हाइड्रोजन बंध से संगुणित हो जाता है, इनके बीच बंध प्रबल हो जाता है। कुछ समझ रहे हैं आपको मैं क्या कहना चाहता हूं भाई? क्वथनांक है क्या? वह ताप है जिस ताप पर किसी भी पदार्थ का जो दाब है वायुमंडलीय दाब के बराबर हो जाए। तो इतने टेम्परेचर पर, इतने केल्विन पर इनका जो केल्विन के रूप में, के मैं लिख देता हूं, नहीं कंफ्यूज हो जाओगे। यहां भी तापीय विघटन केल्विन के रूप में बच्चों, ठीक है, केल्विन के रूप में मतलब इतने केल्विन ताप पर ये सीधे इनका दाब वायुमंडलीय दाब के बराबर हो जाता है। तो देखो जरा ऊपर से नीचे चल रहे हैं, फास्फीन से आर्सिन, एंटीमनी, बिस्मुथीन, है ना, इधर चल रहे हैं तो क्वथनांक बढ़ रहा है, लेकिन उसके पहले भी फास्फीन से ज्यादा अमोनिया का है। इसके पीछे का रीजन क्या है, जो अमोनिया होता है हाइड्रोजन बंध से संगुणित हो जाता है बच्चों, हाइड्रोजन बंध क्या हो जाता है, संगुणित हो जाता है। अब बात करते हैं क्षारीय गुण, क्षारीय प्रवृत्ति, कौन ज्यादा प्रबल क्षारीय होगा, कौन ज्यादा प्रबल क्षारीय होगा बताओ, जो इलेक्ट्रॉन युग्म दे सके, एकाकी एक इलेक्ट्रॉन युग्म दे सके जिसमें उपस्थित हो बच्चों, जो जितना आसानी से एकाकी इलेक्ट्रॉन युग्म दे सकता है वो उतना ही प्रबल क्षारीय प्रकृति का होता है। और इसमें यदि हम क्षारीय प्रवृत्ति की बात करें तो जब समूह में ऊपर से नीचे चलते हैं तो क्षारीय प्रवृत्ति कम होता है। सबसे ज्यादा ऐसे क्वेश्चन आता है, निम्नलिखित में से सबसे ज्यादा क्षारीय प्रवृत्ति किसमें पाई जाती है, तो आपके अमोनियम पाया जाता है। इसके पीछे का रीजन क्या है, किसी भी क्षारीय प्रवृत्ति का गुण होना एकाकी इलेक्ट्रॉन युग्म देने की क्षमता, समझ रहे हैं, एकाकी इलेक्ट्रॉन युग्म जो देने वाला है वो क्या कहलाता है, क्षार, जो जितना एकाकी इलेक्ट्रॉन युग्म दे सके। तो भाई इसके पास एकाकी इलेक्ट्रॉन है, बाकी इलेक्ट्रॉन हाइड्रोजन के साथ प्रबल बंध है, तो आसानी से यहाँ इलेक्ट्रॉन युग्म को दे सकते हैं। लेकिन जैसे समूह से ऊपर से नीचे चलते हैं तो इलेक्ट्रॉनिक घनत्व तो कम होता है। देखो ना, यहाँ पर बताया गया एकाकी इलेक्ट्रॉन युग्म इसको लेविस क्षारक बनाता है, क्षारकता केंद्रीय परमाणु पर इलेक्ट्रॉन में के घनत्व पर निर्भर करता है। भाई जिस पर इलेक्ट्रॉन घनत्व ज्यादा होगा, है ना भाई, इलेक्ट्रॉन घनत्व ज्यादा होगा, आसानी से एकाकी इलेक्ट्रॉन युग्म दे सके, वो अधिक प्रबल क्षारी होगा। तो यहाँ पर एन एच थ्री प्रबल क्षारी, जब ऊपर से नीचे चलते हैं तो क्षारकता के मान में कमी आती है। ये क्रम बनना चाहिए आप लोगों से, क्रम आ जाता निम्नलिखित में से सही क्रम है, बताओ। लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि कहां से होगा, उल्टा कि सीधा। अपचायक गुण, अपचायक गुण का मतलब जो जितना आसानी से ऑक्सीकृत हो जाए। अपचायक गुण मतलब भाई दूसरे को अपचयित कर दे, है ना, मतलब खुद ऑक्सीकृत हो जाए, और ऑक्सीकृत मतलब ऑक्सीजन का ग्रहण होना या हाइड्रोजन का त्यागना। तो जो जितना जल्दी हाइड्रोजन त्यागेगा वो उतना ही प्रबल अपचायक गुण दर्शाएगा। देखो बच्चों, अपचायक गुण बहुत ही सिंपल तरीके से समझो। अपचायक गुण का मतलब है दूसरे को अपचयित करना, दूसरे को अपचयित करना। अपचायक गुण थोड़ा समझने की कोशिश करना, ये हर एक में कंसेप्ट लगता है। मतलब दूसरे को, दूसरे को अपचयित करना, अपचयित करना, ठीक है, और खुद में, खुद में ऑक्सीकरण, और खुद में ऑक्सीकरण मतलब ऑक्सीजन ग्रहण होगा, या हाइड्रोजन निकलेगा। समझ रहे हो? ऑक्सीकरण का मतलब क्या है बताओ जरा। खुद में ऑक्सीकरण मतलब या तो खुद ऑक्सीजन ग्रहण कर ले या हाइड्रोजन निकले, यानी जो जितना आसानी से हाइड्रोजन निकाल दे वो उतना प्रबल अपचायक गुण होगा, या जो जितना आसानी से हाइड्रोजन ऑक्सीजन को ग्रहण कर ले, हाइड्रोजन निकले वो अपचायक गुण। समझ में आया? जैसे मैं कह दूं कि प्रबल बंध किसमें होगा, NH3 में होगा कि भाई BiH3 में होगा, तो प्रबल बंध किसमें होगा बच्चों बताओ? तो इसमें ज्यादा होगा। आसानी से हाइड्रोजन कौन त्यागेगा, ये BiH3, तो अपचायक गुण बढ़ेगा ऊपर से नीचे चलने पर। क्यों कह रहा हूं भाई ये प्रबल अपचायक क्यों है? कौन है प्रबल अपचायक भाई? ये प्रबल अपचायक होगा, उल्टा मैं कह रहा हूं। फिर से एक बार कॉन्सेप्ट आप समझो ना, अपचायक गुण उसी में होगा जो जितना आसानी से हाइड्रोजन निकाल सकेगा, क्योंकि दूसरे को अपचयित करना है, दूसरे को कहेगा हाइड्रोजन तुम ग्रहण करो, तो खुद में जब ऑक्सीकरण होगा तभी तो दूसरे को अपचयित कर सकता है। ऑक्सीकरण खुद में होगा मतलब हाइड्रोजन त्यागे या ऑक्सीजन ग्रहण करे, तो भाई जो जितना आसानी से हाइड्रोजन त्याग दे वो उतना ही ज्यादा अपचायक गुण होगा। सिंपल है। तो ये जल्दी से ऑक्सीजन सॉरी हाइड्रोजन नहीं त्याग सकता, इसके पीछे का रीजन है नाइट्रोजन का ऑक्सीकरण संख्या भी ज्यादा होती है, छोटा आकार है, ऋण विद्युतता ज्यादा है, आयनन ऊर्जा ज्यादा है, आकर्षण बल प्रबल है, लेकिन बिस्मिथीन जो है इससे हाइड्रोजन आसानी से निकल जाता है बच्चों, इसलिए प्रबल अपचायक गुण दर्शाता है। अगला नंबर विलेयता की बात करें तो NH3 जल में अत्यधिक विलेय है, बाकी अन्य हाइड्राइड जो है अविलेय होते हैं। अविलेय मतलब मिलते नहीं, क्यों? क्योंकि हाइड्रोजन बंध नहीं बनाएँगे, जो हाइड्रोजन बंध नहीं बना सकता वो बिल्कुल नहीं मिल सकता, याद रखिए आप लोग। यदि विलेयता की बात की जाए तो जो हाइड्रोजन बंध बनाएगा वही विलेय हो सकता है। NH3 जो है हाइड्रोजन बंध बनाता है, इसलिए वो विलेय हो जाता है। आज के लिए इतना ही बच्चों, वीडियो पसंद आए तो लाइक करके शेयर जरूर करिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।